साल 2018 की जाते जाते ठंड ने ऐसा प्रचंड प्रहार किया कि पहार से लेकर मैदानी इलागों में लोग सिहर उठे हर तरफ बर्वारी और सर्धावाओं की थपेडों ने लोगों का जीना मोहाल कर दिया है लेकिन इस बार सबसे जादा राजधानी दिल्ली की हालत खराब है क्योंकि यहां ठंड ने एक दशक पुराना रिकॉर्ड तूर दिया घर हो चाहे बाहर हर जगा लोग ठीटो रहे हैं राजधानी दिल्ली हर सार ठंड मेठी तूरती है लोगों पर ये कोल्ड अटाइक जन्वरी से ज्यादा पड़ता है लेकिन इस ताल तो दिसंबर से ही सर्धे के सितम ने लोगों का हाल बेहाल कर दिया घर से बाहर निकलो तो कोहरे और शीत लहर दूलों की मार पड़ती है और अगर घर में कैद रहो तो भी ठंड पीछा नहीं छोड़ती हर तरफ ठीटूरन है इस बार तो ये कहर इतना जबरदस्त है कि पिष्टे 13 सालों का रिकॉर्ड ही तूट गया राश्टे राश्थारी में बुधवार सुभा काफी ठंड रही यहां दापमान 3.6 डिग्री सेल्सेस तक गिर गया जो मौसम के ओसत से 4 डिग्री नीचे है यह इस साल का अब तक का सबसे कम दापमान है 23 दिसंबर को भी पारा 4 डिग्री से नीचे गया था तब नियूंतम दापमान 3.6 डिग्री सेल्सेस दर्च किया गया था इस संड से पहले ही लोगों के रूंग्टे खड़े हो रहे हैं कि नई साल के आते आते अभी यह और सताने वाली है मौसम में भाग के मताबक आने वाले दिनों में ठंड तो बड़ेगी ही साथ में शीत लहर का भी अटैक होगा 28 दिसंबर के बाद पारा किर कर 3.0 डिग्री सेल्सेस तक जाने का अनुमान है यानि दिल्ली भी बर्फिस्तान बन सकती है डिबी लाइफ की रिपूर नहीं खबरें लगातार